हेलो एबरियोन आई आज हम लोग नर्वस सिस्टम के सेकंड वीडियो में चलते हैं इस वीडियो में आपको हम हुमिन ब्रेम या मानो मस्तिक्स के बारे में समझाएंगे ये बतलाएंगे इसके पहले हम क्लास चालो करें उसके पहले थोड़ा सा आपको एक इंफर्मिशन दे रियारी करवाई जाती है जो सुरच्छा बल में या वर्दी वाले नौकरी पहना नौकरी करना चाहते हैं उनके लिए हमारे पास फिजकल और रिटेन दोनों बैच चलाए जा रहा है तो जैसा आपको मालूम ही है कि आज हम वीडियो बना रहे में इस उद्देश से कि आप फॉम भरना चालू हो गया है तो आप लोग जो बच्चे लोग जिनका हाइट अच्छा है या जो बच्चे सुरच्छा बल की तैयारी कर रहे है वो फॉम भर लीजिए और उसके लिए हमारे पास एक स्पेसल बैच चलाया जा रहा है हमारा ब्रांच दो जगा है हजारे बा पर और एक है आपका बाबगाउं चौक पर तो जहां भी आपको कमपटबल हो वहां पर बैच में जोइन किजिए और बहुत अच्छा एक सुविधा हम आपको बताते हैं कि वैसे बच्चे जो आर्थिक कमी के वज़ए से अपना क्लास नहीं कर पा रहे हैं उनके लिए हमा 999 में हम उन गरीब छात्राओं को मदद कर बा रहे हैं जो आर्थिक कमी की वज़ए से आर्थिक तंगी की वज़ए से क्लास नहीं कर पा रहे हैं तो उनके लिए बहुत अच्छा ये बेनिफिट मिल रहा है कि 999 में उनका पूरा फिचकल क्लास कराया जा रहा है लगवात 3 से 4 महना के क्लास है जिसमें पूरे 999 में फिचकल क्लास करवाएंगे और साथ रिटेन क्लास छे घंटा से आठ घंटा के बीच में आपको डेली पढ़ाया जाएगा तो इस स्विधा के लाब लीजे और इस स्विधा को लेने के लिए आपको एक रासन कार्ट का हम को चाहि हैं तो यह दो अगर आपके पास है तो आप आए हमारे सेंटर में जहां 999 में आपको तीन से चार महना क्लास पूरे तरह रिटेन और फिचकल दोनों कराए जाएगा इस महिला या लड़की को यह स्विधा मिला है बहुत जल्दी हम कुछ लड़कों को भी यह स्विधा इसे बच्चियां जो आर्थिक कमी की वज़े से नहीं पढ़ पा रहे हैं उनको इस 999 में फिचकल रिटेन तथा ओनलाइन और पूरे क्लास का लेक्चर वीडियो कम सेंट साथ सव घंटा का लेक्चर वीडियो आपको उपलब्द करवा देंगे तो कोशिश किजिए इस ल में के लिए जाने दीजिए यहां पर लड़कियों के लिए स्पेसल प्रोटेक्शन के साथ गल्स होस्टल चलाया जा रहा है जहां पर आप यहां रहे हैं तो एक एजुकेशन का माहूल इंभर क्रिएट होता है उस माहूल में आपको कमडिशन करने में अच्छा लगेगा आप एकले ग्राउन दोड़िएगा तो आप यह हमें सब हश्ट किजिएगा पर नतो जब कमडिशन दूसरे साथ किजिएगा तो आपको पता चलेगा कि आपमें क्या कमी रह गया है तो कोशिश करें क्यिए मामे पाड़ को समझा जाये और आये यहां पर ठीक शेलिए लेके लृग होस्टल है और शुबह में आपको पास से लेके आछ बेजे तक गाराउंड में ऐसे ऐसे बज़े से लेके दो बज़े तक class है, साम को चाहिएगा तीन बज़े से लेके छे बज़े तक class है, तो आप चाहिए तो दोनों class join किजिए और कोशिश किजिए इस बार result लिने का, साथ ही बता दें कि छोटा नाकपूर IAS Academy में, JPC का batch हमको लगता है कि आपको पाच दिसंबर से प्राराम हो रहा है, तो जो बच्चा JPC के तयारी करना चाते हैं या other competition के तयारी करना चाते हैं, जिसमें उनका height कम है, height कम है तो इसका मतलब नौकरी नहीं मिलेगा, तो आईए हम लोग फिर वीडियो में वापस आते हैं, तो पिछले वीडियो में, जिसे आपको स्क्रीन पर दीख रहा हैं, पिछे वीडियो लगा दिये हैं और एक ची और बताते हैं कि जो भी हम पढ़ा रहे हैं, उसका अगर आप पिडियो चाहिएगा, तो हमारे वीडियो के description में देखेगा, हम सभी exam को लेकर एक अलग-अलग WhatsApp गुरूप बनाए हैं, आप किसी WhatsApp गुरूप में जोइन किजिए, जो चीज का तैयारी करना है, आप जो PC को WhatsApp गुरूप में जोइन कर लिजिए, SSE का तैयारी करना है, SSE को WhatsApp गुरूप में जोइन किजिए, यहाँ पर bilingual PDF notes हम दे देंगे, जिसको आराम से आप पढ़ सकते हैं, साथ में इसमें mock test का हम link लगा देंगे, जो भी chapter हम पढ़ा रहे हैं, उसको आप test दे के देखें कि आपको कितना याद हो पा रहा है या कितना हम समझा पा रहे हैं, तो चलिए हम लोग क्लास से start करते हैं, तो जैसा कि हम पिछले क्लास में आपको बता चुके हैं, कि तंत्रिका तंत्र दो परकार के होते हैं, या तंत्रिका तंत्र को दो कैटेग्री में बाटा जाता है, पहला है central nervous system और peripheral nervous system, हम central nervous system का बात करेंगे, तो central nervous system में हमारे पास brain और spinal cord, दो चीज़े हैं, जिसके बारे में लोग को पढ़ना पढ़ता है, तो पहला आज का lecture हमारे पास brain के बारे में है, बहुत important question बनता है, और brain से बहुत सारे exam में परिछा पूछे जाते हैं, और typical topic है, जिसको लेकर बहुत सारे बच्चे लोग नुर्वाज आते हैं, जिसको कोशिस करें कि बहुत आसान भासा में आपको समझा दे, तो चलिए क्या है, सबसे पहले तो परिभासा का अगर बात करेंगे, मस्तिक्स मानों सरीर का सबसे जटिल अंग है, यह बिचार, स्मृति यह यादों को संग्रहित रखता है, तथा सरीर को निर्देशित करता है कि वह इनका क्रियानवन कैसे करेगा, या सरीर को निर्देशित करने का कारे कुन करता है, तो ब्रेन करता है, तो क्लियर है, तो एक सिंपल परिभासा अगर हम बात करेंगे, तो मस्तिक्स मानों सरीर का वह जटिल अंग है, जो अस्मृतियों को याद रखने, समझने या एनलेसिस करने की छमता रखता है और उन्हें के अनुसार सरीर को कारे करने की प्रेरना देता है पहला सिंपल परिभासा धर्ति पर पाए जाने वाले सभी सजीवों में मानव मस्तिक सबसे डेवलप है अगर इसके बाद अगर देखा जाए तो हमारे बाद सबसे डेवलप ब्रेन डॉल्फिन का है किसका है डॉल्फिन का है तो यह भी याद रखेगा मनुस्र के बाद सबसे ज्यादा बिक्सित अगर हम लोग मस्तिक्स का बात करेंगे ब्रेन का बात करेंगे किसका है तो डॉल्फिन का है उसके बाद अगर बात करेंगे तो ऑक्टोपस का ब्रेन बहुत बिक्सित माना जाता है आक्टोपस का अभी ब्रेन भी बहुत दिमाग तेज है तो ये तीन जीव हैं जिनको याद रखेगा सबसे धर्ती पर सबसे बिक्से दिमाग किसका है तो मनुस्यका उसके बाद हम लोग देखेंगे तो डॉल्फिन का उसके बाद अगर देखेंगे तो आक्टोपस का है मानो मस्तिक्स का निर्मान एक बिसेश परकार की कोशिका से हुआ है जिसे हम नर्व सेल कहते हैं हमारे मस्तिक्स में लगभग सौ अरब कितना बोले हम सौ अरब नर्व सेल कोशिकाओं से बना है हमारा मस्तिक्स लगभग 100 अरब कोशिकाओं से बना है जिसमें मातर 15 अरब कोशिकाओं ही सकरीख है ध्यान रखेगा मातर 15 अरब कोशिकाओं सकरीख होती है बाके सब निस्क्रिये पड़ी रती हैं हम उनका यूज नहीं कर पाते हैं तो सुचे जिस दिन हमारे पास 130 अगर हम ब्रेन का यूज करें तो अल्टिमेट पावर आ जाएगा और ये लोग इसी के साधना करते हैं माम लोग तिबबत के माम लोग जो है इसी के साधना करते हैं और देखते नहीं हैं वो लोग कुछ हौलीवूट का मूवी में देखा जाता है और एक-डो हौलीवूट बहुत अच्छा इसका नाम है लूजी कभी आपका मौका मिलेगा तो 100% ब्रेन का यूज करने की चमता को दिखलाया गया है लूजी नामक मूवी में तो आप Hollywood का movie देखेगा उसमें, बहुत अच्छा हमको लगा देखने में, तो हम अपने brain का मातर 15%, 100 अरब हैं, जिसे मातर 15% ही यूज कर पाते हैं, 15 अरब कोशिकाएं ही शक्रिये हैं, बाकि निस्क्रिय अवस्था में पड़े रहती हैं, एक की और जानेंगे, कि यह शक्रि नहीं होती है, पाच वर्ष की अवस्था में, वह धीरे-धीरे सक्रिय होने लगती है, और वह लगतार सक्रिय होते रहती है, कम से कम आपके 60 साल तक आपका active होते रहेगा, और धीरे-धीरे वह घटना चालो हो जागा, ब्रिधा अवस्था में, पुना क्या हता है, मस्तिक् human cell, अपना active खटम होने लगेगा, तो यहां ते clear है, दूसरा अगर हम बगो जानेगे तो इसका वेट कितना होता है, तो एक समाने मनुस में, एक ब्यस्क मनुस में, समाने मनुस में, पुर्सों में इसका वेट है 1400 ग्राम, पुर्सों में वेट है 1400 ग्राम, अब महिलाओं में कितना वेट होता है, तो महिलाओं में 1200 ग्राम, अब यहां पर थोड़ा सा अपनों कन्फीजन मत रखें कि महिला का द तो 1100 ग्राम है इसका मतलब उनकी efficiency में कमी नहीं है, efficiency उतनी है जितना पुर्सों में होता है, तो ये गलत फहमी नहीं रखेगा, दुसरा एक और है, मानिता जाना जाता है, कि एक समाने बैक्टी के ये मनुष्य के शरीर के भार का दो परतिसत मस्तिक्स का भार होता है, एक समा समात बच्चों ये बच्चों में ये मस्तिक्स का वजन 350 ग्राम है, तो ये थोड़ा से fact है, इसको याद रखेगा, क्या के fact हम याद करवाएं, तो पहला fact याद करवाएं, कि मस्तिक का निर्मान 100 अरब को सिकाओं से हुआ है, जिसमें 15 अरब को सिकाएं सक्रिये हैं, बाक लोग देखेंगे, सरीर का भार के अनुसार मातर 2% मस्तिक्स का भार होता है, तो यहाँ पर आपको याद रखना है, मस्तिक्स कैसे सुचनाओं को संग्रहित करता है, तो आपको नर्व सेल में भी बतायते हैं, कि मस्तिक्स जो है, मस्तिक्स विदुत रसायनिक संकितों के मा तो मस्तिक्स में लगभख 60% fat पाए जाता है, क्या पाए जाता है? 60% fat पाए जाता है, और बाकी का 40% में हम देखेंगे, protein, carbohydrate, गिलियन कोशिकाएं पाए जाती है, मस्तिक्स में क्या क्या पाए जाती है? तो 60% क्योल fat है, उसमें 40% में आपको protein मिलेगा, carbohydrate पी मिलेगा, nerves कोशिकाएं मिलेगे, या neuron कोशिकाएं मिलेगी, और gillian कोशिकाएं पाए जाती है, तो इतने चीज़ों से बना है, इसमें दो प्रकार के matter है, इन पदार्थों को हम लोग 2 matter में भाजित कर सकते हैं, पहला एक matter को कहते हैं, grey matter और दूसरे को कहते हैं, white matter पहले को कहेंगे grey matter means, और दूसरे को कहेंगे white matter इसक्राण को पीछे हैं वीडियोगे लगा दिया हैं तो उसमें दिखेगा, मस्तिक्स में जो भी पदार्थ हैं उनको दो केटेग्री में विभाजीत किया सकता है एक को कहते हैं ग्रे मेटर देख रहे उपर वाला पार्ट है जो ग्रे है और नीचला पार्ट को वाइट मेटर करते हैं इसलिए ध्यान समझेगा उपर वाले पार्ट को ग्रे मेटर करते हैं नीचला पार्ट को वाइट मेटर करते हैं तो ग्रे मेटर मस्तिक्स का बाहरी आवरन का निर्मान करता है. मस्तिक्स के बाहरी आवरन का निर्मान कोन करता है? ग्रे मेटर. और अंतरिक भाग का निर्मान कोन करता है? तो वाइट मेटर. पहला चीज फैक्ट हमको याद रखेगा, कि मस्तिक्स का निर्मान दो परकार के matter मतलब पदार्थों से हुआ है एक को कहते हैं grey matter एक को कहते हैं white matter इसमें वहीची पाये जाएंगे जो अभी बताए था आपको fat पाये जाएगा, protein पाये जाएगा, carbohydra पाये जाएगा, neuron cell पाये जाएगे यह दो अलग-अलग केटेगरी में बटे रहते हैं, एक को कहते हैं हम लोग ग्रे मेटर उपर वाला और एक को कहते हैं वाइट मेटर, जस्ट इसके अपोजिट, अगर हम लोग देखेंगे, जब हम लोग रेड की हड़ी पढ़ेंगे या एस्पाइनल कोट की बात पढ़ेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगें माईलीन शीट से कभर किया हुआ Umiaxon से होता है या माईली शीट अपार जया अपिछा हखता हुआ Hexone से होता है जब कि ग्रे हमैटर के निर्मान नुडरोसॉअलन नामक येieß सेल ब सेल सेथा है दोनों को अलग-अलग function इसलिए बहुत important चीश है जो बता रहे उसको ध्यान समझेगा जो gray matter है वो सुचनाओं को संग्रहिद करके उसको analysis करता है सुचनाओं को संग्रहिद करके उसका analysis या क्या करते परिछन करता है जबकि जो white matter है वो सुचनाओं को प्रसारित करता है वो भेजता है उन अंगों तक जहां पर उनकी आउ सकता है या उन अंगों से रिसीब करता है और लाके brain में छोड़ता है तो दोनों का काम analysis करने काम कौन है तो grey matter का काम है और जो सुचनाओं को प्रसारित करता है या उन अंगों तक पहुचाता है उसका काम कोन करता है तो white matter करता है तो उमीद करते हैं यहां तक आपको समझ में आया होगा तो हम लोग बात करेंगे यहां protection of brain brain कैसे protect है या हमारे सरी द्वारा कैसे protection दिया गया है तो सबसे पहला तो देखेंगे हम लोग एक बाल भी है जो protection का काम करता है इसके अलावा हमारे खोपड़ी सबसे मजबूत protection layer तेयार करता है खोपड़ी जो है इसकल है वो सबसे मजबूत layer तेयार करता है इसके उपर भी हम लोग देखेंगे, तो 2 परत पाई ज आती है, इसकी उनकल मिला क्या 3 परत , खोपड़ी के उपर भी 3 परत पाई जाती है , exactly खोपड़ी के उपर वाली परतों को हम लोग में पहला स्कीन परत है के लिएंगे तो आप हो सबसे उपर में हुआ उसके बाद अपनीडोसिस मीरे र 92 के अपको मस्तिस को सुरच्छा दे रही अस्कल के नी बात करेंगे खुबडी के नीचे तो उस खुबडी के नीचे वाले जो तीन परत है तो सही तुरूप से मेनेंजिस कहते हैं इस तीन परतों को सही तुरूप से मेनेंजिस कहते हैं इस खोपड़ी के नीचे वाले परत को हम लोग क्या कहेंगें डूरा मेटर, आर्कनोइड मेटर और पीया मेटर फिर से Duramater, Arcanoid Mater और Piamater यह तीन है जो मस्तिष को सुरच्छा परदान करती है इसमें सबसे मोटी परत है तो Duramater है उसके बाद Arcanoid Mater अस्पंज की तरह या मकड़ी की जाल की तरह हमारे मस्तिष को घेरे हुए है और सबसे पतली परत हमको मिलेगा Piamater तो यह तीन मैटर है जो है जो ब्रेन को सुरच्छा परदान करती है चलिए आए हम लोग बात करते हैं A Structure of Brain इसमें हम लोग देखेंगे तो सबसे पहले ब्रेन को है ना Completely ब्रेन को हम लोग तीन अलग अलग वर्गों में विभाजित कर सकते हैं जैसे ृस्क्रि pawण प्रेन को तीन भॉड़ों करते हैं पहला है एक क्ण अग्र मस्तिष को प्वर्गों बात सकते हैं दुसरा है मद्य मस्तिष को मड्ड ब्रेन करते हैं और एक अंतिम है जिसका नाम है हैंड ब्रेन इन तीनों के कई उपवर्ग मिलेंगे मगर मस्तिक्स को हम लोग मोटे तौर पर तीन वर्गों में विभाजित करते हैं पहला अगर मस्तिक्स, फोर ब्रेन, दूसरा मद्ध मस्तिस, मिड्र ब्रेन और तीसरा हैंड ब्रेन इसमें देखेंगे, फोर ब्रेन को हम लोग पुना तीन वर्गों विभाजित कर सकते हैं, पहला जो सबसे बड़ा हिस्सा बनेगा, डिटेल हम बताएंगे, अभी क्यों वर्गी करन को समझें, तो पहला फोर ब्रेन को हम लोग सेरिब्रम करते हैं, सेरिब्रम में विभाजित दूसरा मेडूला, अबलिगेंटा और तीसरे बैलम, यह तीन वर्गों में हम लोग हाइंड ब्रेन को बाटते हैं, तो आपको उम्मीद करते हैं, यह समझ में आया होगा वर्गी करन, अब इसका धीरी-धीरे हम लोग क्लासिफिकेशन करते चलेंगे, तो पहला हम लोग फोर फोर्ब्रेन को देखते हैं, फोर्ब्रेन को हम लोग तीन वर्गों में बाटे हैं, तो पहला मस्तिष का पहला हिस्सा क्या है, फोर्ब्रेन है, फोर्ब्रेन के बारे में बात करते हैं, फोर्ब्रेन को हम लोग क्या कियें, तीन वर्गों में विभाजित कियें, तो चेरिब्रम मानमस्तिक्स का सबसे बड़ा हिस्सा है, मानमस्तिक्स में सबसे बड़ा हिस्सा कोन है? चेरिब्रम है, यह दो हिमस्फियर यह दो लोब में बटा हुआ है, एक इस्क्रीन पर भी आजेए, इस्क्रीन पर देख रहे है, तो एक लेप्ट लोब है और एक राइट लेप्ट लोब हमेशा राइट बॉड़ी को कंट्रोल करता है जबकि राइट लोब है वो हमेशा लेप्ट बॉड़ी को कंट्रोल करेगा तो एक पहला फेक्ट है कि सेरिब्रम मानमस्तिष का सबसे बड़ा हिसा होता है यह दू भाग में बटा हुआ है जिसे हिमस्फेर करते तो left hemisphere और right hemisphere में बटा हुआ है, left hemisphere right body को control करेगा और right hemisphere left body को control करेगा, पहला यहां तक के लिए है, यह दोनों lobes है, जो आपस में corpus coulum से बंधा राता है, आपस में कैसे जुड़ा राता है? इस nerve cell को हम लोग Cerebrum Cortex कहते हैं, Cerebrum Cortex कहते हैं, फिर से Cerebrum का उपरी पाड़ जो है, वह नर्प सेल का बना होता है, जिससे हम Cerebrum Cortex कहते हैं, याद रखेगा, यह Cortex जो होता है वो grey matter से बना होता है, किसे? gray matter, तो यहाँ पर देखिए का आपको दिखाते हैं, cerebrum है, इसका जो उपरी पार्ट है ये, तो इसी कहते हैं हम लोग, cerebrum cortex, जो gray matter का बना हुआ है, आपको याद है, gray matter हम बतायते हैं, जो neuron, sombs से बना हुआ है, या cell body से बना हुआ है, जो हम पिछले अभी चर्चा कर चुके हैं, cerebrum जो है, वह भी चार हिस्वों में बटा हुआ है, जैसे स्क्रीन पर आपको दिख रहा है, पहला है front lobe, दूसरा है parietal lobe, तिसरा है temporal lobe, और चौथा है occipital lobe, ये चार भागों में cerebrum जो है, वह बटा हुआ है, cerebrum का अगर काम के बारे में बात करेंगे, तो cerebrum क्या करता है, यादो को संग्रहित रखता है, स्वाद लेने, सुनने और सुनने की छमता को बिखसित करता है, इसके साथ क्या है, तो सरीर के muscles को नियंतरित करता है, इस मसल्स को संकुचित या शिकूडने, संकुचित होने, शिकूडने या फैलने में मदद करता है इसी के द्वारा तापमान, ठंड, गर्म या दुख, दर्द की अनुभूती होती है तो ये सेरिब्रम में इतना ची आपको याद रखेगा सेरिब्रम का इस्टेक्चर हम बता दिये, सेरिब्रम क्या करता है इसके बारे में बता दिये अब आते हैं, अगला हम लोग चलेंगे, थैलेमस के बारे में बाते है तो ये सेरिब्रम है, उससे घिरा हुआ बीच वाला जो हिसा बुलू कलर का दिख रहा है यही थैलेमस है इसे ब्रेन का स्टेशन कहते हैं यहीं पर क्या है तो सभी जगा से सुचनाएं एकत्र होकर यहां आती है जैसे हमें गरम लगा ठंडा लगा यह कुछ भी हम देखे सुने मासुच किये वो सभी सुचना कहाता है सेंसरी नियूरोन के माध्य हमसे यहां पर आता है और यहीं पर से ब्रेन द्वारा भेजा गया सिगनल यहां जाता है सबसे पहले और यहीं से अन्य सरीर के अंगों में जाता है और उसके अनुसार रियक्ट करता है तो यह स्टेशन का काम करता है मतलब सुचनाओं को लेने या सुचनाओं को भेजने के पहले यह सबसे प करके ये बागी को बचाने के कोशिज करता है thelemus thelemus के बाद हम लोगा hypothalamus का बात करेंगे तो for brain में ये तीन मेजर पार्ट है पहला cerebrum, दूसरा thalamus और तिसरा hypothalamus तो आपको दिख रहा होगा ये blue krr का जो है यह thalamus है, यह brain का सबसे जोटा भाग है जैसे अभि हम सबसे बड़ा भाग शेरिव्रम बतायाा थें वह इसे सबसे चोटा भाग कौन सा बटा है तो थैलेमस है है हाइपो थैलेमस है सबसे चोटा है यह उपर से थैलेमस और नीचे से Pituitory gland द्वरा घिरा हुआ है उपर से आपको देखे, color change करते हैं इसका, उपर से हमको pituitary gland मिलेगा और नीचे से pituitary gland, यहाँ पर जो छोटा सा दिख रहा है, इसको pituitary gland करते हैं, यह pituitary gland से गिरा हुआ है, यह हमारे सरीर में pituitary gland से निकलने वाले हर्मोन को नियंतरित करता है, साथ ही सरीर में जल की आपूर्ती को निश्चित करता है, तापमान को निश्चित करता है, तो इन सभी को control करने वाला यह नियंतरित करने वाला कौन सा है, तो hypothalamus है, hypothalamus में एक यह आपको याद रखना है, कि hypothalamus जो है, वही auto nervous system को control करता है जो हमारे control में नहीं है उन चीजों को नियनतित करने काम कोन करता है तो hypothalamus करता है जैसे हम सास ले रहे हमारे दिल का धड़कन चल रहा है हमें हार्मोन या लीभर के अंदर में कुछ bowel juice का जरूआता है यह जो भी हमारे control के बाहर है उन सभी को नियनतित करने कारे कोन करता है तो hypothalamus करता है अर्थाथ hypothalamus है जो autonomous nervous system को control करता है autonomous nervous system ऐसे nervous system होते हैं जिन पर हमारा नियनतरन नहीं होता है उनको control करने काम करता है तो hypothalamus करता है